नीमत चिली की सरवानिया पुलिस ने बड़ी कारवाई को अंजाम देते वे 5.84 किलो डोडा चुरा के साथ एक आरोप्यू गिरफतार किया है मिली जानकारी के अनुसार शुकरवाद राट चोगी पुलिस ने रासू रोड पर एक पीकप से 5.84 किलो डोडा चुरा जब कर ड्राइवर को गिरफतार किया शनीवा सुबर ड्राइवर को कोर्ड में पेश दिया गया जहां से उसे 16 मार्स तक पुलिस रिमान पर सोब दिया गया पुलिस में बताये कि मुगबी से सुषना पर रासू रोड स्थित कलेपूर फंटे पर नाकाबंदी की चेकिंग के दोरान पीकप की तलाशी ली जिसमें कट्टो में भरा पांच के इंटर 84 किलो डोडा चुरा जब किया गया आरोपी ड्राइवर थाना राम जाड निवासी बाड मेर की खिलाफ एंडी पी एस एक्ट में मामला दर्श किया गया है कल देर साम को मुक्विर से सूचना मिली थी कि राजस्थान के बाड मेर के कुछ लोग यहां पर डोडा चुरा के तसकरी और ले जाने के लिए गूम रहे हैं उस सूचना पर पुलिस ने नाके बंदी की थी उस नाके बंदी में एक पिक अप गाड़ी आती हुए दिखे जिसको रोका गया और उसको जब पकड़ा गया तो उसमें एक थाना राम नाम का व्यक्ति बैठा था जो मुलता बाड मेर का रहने वाला है साथ है उस गाड़ी में छे बोरो में लगबख पांच कुंतल असी कीलो के असपास डोड़ा चूरा उसमें मिला उस जाच करने के बाद पुलिस ने ततकाल उसमें एंडीपिया साइट के तहत प्रक्रण पिंजिवत किया पूछता आच में ये भी पता चला कि पुशकर बावडी नाम का सरवानिया का रहने वाला नया गाउँ छेत्र का एक अस्थानी व्यक्ति है जिसने इस डोड़ा चूरा को उनको पहुचाने में सहयोग दिया और उसी के द्वारा ये डोड़ा चूरा दिया गया था उसको इस फ्रक्रन में आरोपी बनाया गया है पुलिस ने तीनों आरोपियों को जो मूल आरोपी उसको गिरफतार किया है पुलिस रिमान ले रहे हैं इसमें हम लोगे भी पता करने हैं कि नीमच के ऐसे कौन लोग है जिनके द्वारा ये डोड़ा चूरा दिया गया साथी बाड नों तरीकों से हम इसमें जो मुख्या रोपी हैं उनकी तह तक जाएंगे और उनके खिलाब सक्टर में करेंगे नीमच से मुश्तार अलिशा की रिपोर्ट